नमस्ते दोस्तों मैं निरस दुकर आपका इस चैनल में स्वाइब करता हूँ आज मैं आपको बताने वाला हूँ कि Small Case आपके लिए सही क्यों नहीं है और उसके बारे में मैं आपको 5 रीजन भी बताने वाला हूँ कि ये क्यों सही नहीं हो सकता है तो आईए शुरू करते हैं तो पहला और सबसे बड़ा इंपोर्टेंट रीजन ये है कि Small Case में एक fee लगता है वो upfront fee होती है तो आपने जनरली दिखा होगा Small Case में बहुत सरे fund managers है तो वो जो upfront fee है generally on an average manager notice के 15,000 rupees per annum है तो 15,000 के इसाब से अगर आपको इसका जो cost है उसको justify करना है for example अगर आप mutual fund में invest करते हैं तो mutual fund में जो maximum expense ratio होता है वो 2.5% होता है तो आपको अपना expense ratio 1.5 to 2.2% के आसपास में रखना है क्योंकि एक average mutual fund का cost भी उतना होता है on the higher side, on the lower side कम भी हो सकता है तो अगर आप अपना expense ratio 2% भी रखते हैं इस case में तो at least 7.5 lakh rupees की investment तो आपकी होनी ही चाहिए तो अगर आपके पास 7.5 lakh rupees हैं और आप 15,000 rupees इसमें invest कर रहें तो थोड़ा बहुत make sense करेगा कि आप small case में invest कर सकते हैं otherwise नहीं करेगा friends तो आप देखें कि आपका जो initial corpus है वो जादा है कि नहीं उसके बाद ही small case में invest करने का decision लें और अगर आपने ऐसे कोई decision लिया है और आप अभी small case में invest कर रहे हैं तो comment करके बताएं मुझे कि आप कौन से small case में invest कर रहे हैं मुझे भी idea आएगा कि वो सही है कि नहीं मैं आपको बता पाऊंगा और आपको help कर पाऊंगा ठीक है अभी next है जो second reason है friends उसका basically यह है कि आप देखेंगे small case में इतने सारी fund managers है बट आप कौन से fund manager को trust कर सकते हैं कि है twitter आप उनको थोड़े दिन से follow कर रहे हैं but the problem is that any fund manager should have a decent history in the markets याँ कि अगर उनोंने 2-4 cycles नहीं देखा है तो उनके पास experience ही नहीं है और आप अगर कोई fresh new fund managers का invest कर रहे हैं तो आप बट बड़ा risk लेरे हैं in my opinion तो आपको देखना है कि यह जो fund manager है उनका track record किया है कितने साल से वो markets में है कितने टाइम से वो invest कर रहे हैं कितने टाइम से वो लोगों का पैसा handle कर रहे है क्योंकि friends खुद का पैसा handle करना और लोगों का पैसा handle करना इसमें जमीन आसमान का फरक है तो आपको थोड़ा सा ध्यान यहाँ पर जरूर देना चाहिए तो तीसरा रीजन है वो है टोटल कॉस्ट फ्रेंड्स तो पहले तो मैंने आपको एक्सपेंस रिश्यो में बताया जो पहला रीजन था उसके अलावा और क्या-क्या कॉस्स हो सकते हैं तो small case मतलब आपको stocks directly खरीदना है instead of a mutual fund, mutual fund में तो fund manager खरीदता है आपके लिए और आपको units मिलता है यहाँ पर आप stocks directly खरीदते हैं तो इसमें बहुत सारे cost इंवल गते हैं तो transaction cost हो गया है राइट which could be different for a different broker 0.2% से लेके 2% तक भी हो सकता है transaction cost depending on what broker you are using उसके अलावा आपको दुसरे cost भी है जैसे for example अगर आप dividend आते हैं तो dividend पे अगर आप 30% tax bracket पे हैं तो आपको उस dividend पे tax pay करना पड़ेगा और यह आपको advanced tax method से pay करना पड़ेगा आपको अपने जिब से पैसे देने पड़ेंगे अगर आप mutual fund में इंवेस्टेट रहेंगे तो यह वाले पैसे नहीं लगेंगे करकि dividends are tax free when received in a mutual fund secondly friends if you see आपका जो small case है generally it will churn a lot it will buy and sell, buy and sell generally यह लोग या तो weekly rebalancing करते हैं या monthly rebalancing करते हैं तो इस case में जो भी selling होती है अगर थोड़ा से भी profit book होता है तो उसमें आपको long term capital gain और short term capital gain लगेगा उसका भी tax बरना पड़ेगा अगर mutual fund में आप एक बार invest करने तो जब तक आप sell ना करें आपको उसका tax नहीं बरना है और अगर आप 10 साल से 20 साल तक hold कर सके तो आप अपना tax significantly differ कर सकते हैं friends so this is another disadvantage of a small case so friends before I move on आपने देखा होगा कि small case में आप limit orders नहीं डाल सकते आपको market price पर ही खरीदना पड़ेगा तो इसमें क्या होता है अगर जैसे small case manager ने अपडेट कर दिया और उन्होंने अपना price अपडेट कर दिया आप तो next day की market opening पर ही खरीदेंगे तो उसमें क्या होगा friends आपने जैसे for example उसने अगर डाला cost price purchase price in the portfolio उसने अगर 100 rupees update किया based on the closing of the previous day बट next day अगर वो 105 पर खुल रहा है तो आपका 5% का तो immediately loss हो गया बट वो fund manager तो कहेगा कि मैंने तो 100 rupees पे call दिया था तो मैं ये 5% का जो return है वो भी capture करूँगा अपने returns में तो problem यह ना friends की आप जो fund manager जो back-tested returns आपको दिखाता है और जो actuals में return होंगे वो बहुत ही different होंगे because आप जो buy कर रहे हैं वो market price पे buy कर रहे हैं आप limit price पे buy नहीं कर रहे हैं तो अगर आप limit लगा के buy कर रहे हैं तो अगर आप limit लगा के buy कर रहे हैं then it is good for you but otherwise it is not good for you friends and secondly जो back-testing है इसके वारे मैं तोड़ा skeptical हूँ friends आपको इतना धान रखना है कि कोई भी fund manager आके ऐसा नहीं बोलेगा कि मेरा back-testing खराब है और back-testing मेरे results खराब थे because he has to sell his product so he will always show you the best back-tested result so he will always show you the best back-tested result so 100 times back-test करेगा औरसमें से जो best all result था वो आपको दिखाएगा कि यह मेरा back-tested result है और मेरा portfolio amazing है friends the headache of managing all this right पहला तो issue है कि आपको हर time rebalance timely करना है क्योंकि अगर आप illiquid stocks में invested है या small caps में invested है they are extremely volatile and they can ruin your portfolio in a day right तो आपको time से available रहना है और आपको अपने rebalancing करना है कर आपने कोई एक दिन भी मिस करते है तो it can create a significant dent in your portfolio right then you have to manage all this and you know file your taxes pay or advance taxes on time and you know tax filing में भी बहुत सारे details discuss करने पढ़ते है तो वो एक और headache है तीसरा और जो सबसे बड़ा risk में ही है वो है fund manager का risk friends आप एक fund manager पर rely कर रहे है और अगर वो fund manager because of some reason if he is not able to send out an update on the rebalance और या फिर उसको कुछ हो जाता है तो आपका portfolio अठक जाएगा because there is no one else who will take care of it right? क्योंकि अगर आप देखे है in a general mutual fund setup there is an investment committee and there are limits to the maximum investment you can make in a mutual fund mutual fund can make in a stock right? but यह सब limits small case में नहीं है so you have to be very aware about this and make sure that you don't put all your eggs in one basket friends अगर आप invest कर भी रहे हैं तो थोड़ा पैसा लगा है if you have any questions please don't forget to ask आप पूछे मुझे कुछ भी question was with respect to small case and mutual funds generally देनो इसमें बहुत सारी differences है friends mutual fund or small case में I personally prefer investing in a mutual fund rather than a small case because the simple reason that I want to keep my portfolio simple I want to keep my life simple friends तो if you have any questions please don't forget to ask and also like, subscribe करना ना बुले और share करना ना बुले Thank you so much